इस स्केटिंग रिंग में स्केट करने के लिए अच्छी खासी ट्रेनिंग की ज़रूरत है लेकिन सन इलियोनी जब अपने फिल्म का प्रमोशन करने यहां पर पहुंची और उन्होंने इस स्केटिंग रिंग में जब स्केट किया तो अच्छे अच्छे प्रोफेशनल्स उनको देखते रहे गए सफेद बर्व पर बेहद अदा से बलखाती सनी का ये अवतार आपने कभी नहीं देखा होगा गोल गोल आइस रिंग में घूंती सनी जहां खुश थी वहीं उनका ये अंदास देकर पब्लिक भी खुश हो गए मौका ताफ फिल्म एक पहली लीला के प्रोमोशन का इस आइस स्केट में फिल्मी हस्तियां अक्सर फिल्म प्रोमोशन के लिए आती है लेकिन शायद ही कोई सितारा इस तरह स्केटिंग रिंग पर उतरता है आप खुदी देखिए कितने आराम से सनी स्केटिंग करती नजर आ रही है मुझे नहीं लग रहा था कि I was doing it like a pro सावलोग देखिर थे, so I was a little nervous बट पच्छमन से जब हम छोटे थे, we would go on the lake and हम लेक ब स्केटिंग करते थे, हम आइसरीं में स्केटिंग करते थे I used to take figure skating lessons so मुझे बहुत अच्छा लगते, actually मैं यहां नहीं होना चाहती, मैं वहां होना चाहती हूँ मुझे कहलना, I want to play but, थोड़े सकाम तो करना है Fans भी Sunny के संदाज को देख कर खा से खुश थे और हो भी क्यो ना, उन्होंने शायद ही किसी स्टार को ऐसे लिखा था इस नहीं Sunny ने वहां मौझूद अपने फैंस को अपने फिल्म की म्यूजिक की सीडी भी बाटी Skating रिंग में स्केट करके Sunny लिओनी खासी उतसाहिद नज़र आई यहाँ पर उन्होंने फिल्म का प्रमोशन तो किया ही साथी साथ इस स्केटिंग रिंग में अपने हस्बन डैनियल के साथ जम कर मस्ती भी की कैमरे पसंट अनुराक सक्सेना के साथ स्वाती दिलिया